सो फ्रेंड्स, आज अपने इस वीडियो में बात कर रहे हैं classification of chordates. Classification of chordates में अपन देख रहे हैं subphylum cephalochordata. तो जो पिछली वाली वीडियो थी, प्रीवियस वीडियो है, उनके अंदर अपन ने chordates का जनरल करेक्टर्स देख लिया था, इनके फंडामेंटल करेक्टर्स देख लिए थे, ये सब कुछ देख लिया और फिर क्लासिफिकेशन देखा था। क्लासिफिकेशन अपन ने देखा कि जो chordates होते हैं वो एक्रिनेटा एंड क्रियनेटा के अंदर डिवाइड होते हैं, दो ग्रुप्स के अंदर डिवाइड होते हैं। और जो एक्रिनेटा होता है वो यूरोकॉर्डेटा एंड cephalochordata के अंदर। यूरोकॉर्डेटा के अंदर अपन ने यूरोकॉर्डेटा का जनरल इंट्रोडक्शन देख लिया था, लार्वेसिया, एसिडेसिया, थैलेसिया क्लास तक पहुंच गए थे। अब अपन बात कर रहे हैं subphylum second. Second subphylum आ जाता है cephalochordata. इन सबकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या ऊपर आई बटन में मिल जाएगी, तो वहां से देख के आए हैं तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा cephalochordata. तो बात कर रहे हैं cephalochordata. अब cephalochordata नाम से ही पता चल रहा है cephalochordata. तो इन शब्द को यदि अपन डिवाइड करते हैं, तोड़ने की कोशिश करते हैं, देखते हैं क्या वर्ड निकल के आता है। तो सबसे पहले अपन तोड़ते हैं सेफेलोन। क्या देखते हैं? सेफेलोन एंड कॉर्डेटा। क्या देख रहे हैं? Cephalon and chordata. Cephalon का अर्थ होता है, सेफेलोस का क्या अर्थ होता है, बात आ जाती है सेफेलोस। सेफेलोस का अर्थ होता है सिर। क्या होता है? हेड। सेफेलोस का अर्थ क्या होता है? हेड यानी सिर होता है। और जो कॉर्डेट, chordates का अर्थ होता है पृष्ठरज्जु यानी नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड। तो अर्थ क्या हो गया? अर्थ हो गया, नाम से ही पता चल रहा है, सिर पे पृष्ठरज्जु होगी। तो नोटोकॉर्ड और जो नर्वकोड होगी, यानी नोटोकॉर्ड व नर्वकोड सिर से लेकर पूंछ तक फैली रहती है, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं? सेफेलोकॉर्डेट। अब क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि सेफेलोकॉर्डेट को सेफेलोकॉर्डेट ही क्यों बोला जाता है। तो इनके अंदर क्या होती है, जो नोटोकॉर्ड और जो nervochord, notochord plus nervochord, notochord plus जो नर्वकोड होती है, ये कहां होती है? सिर से लेकर पूंछ तक। कहां से? सिर से लेकर, नोटोकॉर्ड एंड ये सिर से लेकर पूंछ तक है ना, टेल तक क्या होती है? फैली रहती है। ये दोनों के दोनों क्या होती है? पृष्ठरज्जु, नोटोकॉर्ड एंड नर्वकोड, ये सिर और पूंछ तक फैली रहती है, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं? सेफेलोकॉर्डेट बोलते हैं। ये आपको क्लियर हो गया। अब इनका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, सेफेलोकॉर्डेट्स क्या है। तो ये जो सेफेलोकॉर्डेट्स जो एनिमल्स होते हैं, जो सेफेलोकॉर्डेट्स subphylum के अंदर जो भी एनिमल्स आते हैं, ये सबके सब क्या रहते हैं? बिल बनाकर रहते हैं। तो ये सबके सब क्या होते हैं? रात्रिचर। और क्या रहते हैं? रात को बाहर निकलते हैं। तो ये क्या है? रात्रिचर है और बिल बनाकर रहते हैं। बिल बनाकर रहेंगे और क्या होंगे? रात्रिचर होते हैं। और इनका जो शरीर होता है, इनका शरीर किसके किसके समान होता है? मछली के समान, या ना फिश के समान इसका शरीर होता है, मछली के समान इनका शरीर होता है। इनका शरीर किसके समान होता है? मछली के समान होता है ना। फिश लाइक स्ट्रक्चर होती है इनकी, और शरीर इनका छोटा होता है, मछली के समान कैसा होता है? छोटा। और इनके शरीर की जो अपन एक तरीके से बोलते हैं छोटा होता है, तो उनकी ये लगभग 10 सेंटीमीटर तक होता है। इनका शरीर लगभग कितना होता है? 10 सेंटीमीटर, लगभग 10 सेंटीमीटर तक इनका शरीर होता है। और ये जल में तैरने के लिए, या ना जब ये जल के अंदर तैरते हैं, अभी देख लें मछली के समान होते हैं तो ये जल में तो तैरेंगे, तो जल में तैरने के लिए इनके ऊपर क्या पाई जाती है? युग्मित पंखे पाई जाती है, ना युग्मित पंख पाए जाते हैं। तो इनके शरीर पे जल में तैरने के लिए क्या पाए जाते हैं? अयुग्मित क्या पाई जाती है? अयुग्मित पंख पाए जाते हैं इनमें। अयुग्मित पंखों का पंखों पंखे उपस्थित होती हैं, अयुग्मित फिन्स उपस्थित होती है। और जो युग्मित उपांग होते हैं वो इनमें क्या होते हैं? अब्सेंट होते हैं ना। युग्मित पंखे तो उपस्थित होते हैं और अयुग्मित पंखे तो उपस्थित होती है और युग्मित उपांग अनुपस्थित होता है उनके अंदर। और इनका जो सिर होता है, इनके अंदर हेड होता है, वो क्या होता है? अब्सेंट होता है। इनको अंदर हेड अनुपस्थित होता है। लेकिन जो शरीर होता है वो केवल किसके अंदर? जो ट्रंक होती है ना, धड़ एंड जो पूंछ होती है वो क्या होती है इसके अंदर? उपस्थित होती है ना। हेड तो अब्सेंट होता है और धड़ यानी ट्रंक एंड पूंछ यानी टेल क्या होती है इसके अंदर? उपस्थित होती है। और इनके अंदर जो परिवहन तंत्र होता है वो क्या होता है? पूर्ण विकसित होता है, बंद प्रकार का होता है। यानी ब्लड जो पड़ ब्लड का सर्कुलेशन होगा यानी बंद प्रकार का होगा। रक्त परिसंचरण तंत्र कैसा होगा? बंद प्रकार का होगा। बंद प्रकार का मतलब क्या आ जाता है? क्लोज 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 परिसंचरण तंत्र क्या होता है? क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है कि इसके अंदर क्या होती है, जो क्लोज के अंदर क्या होती है, शरीर के अंदर जो रक्त वाहिनियां होती है वो प्रेजेंट होती है, तो वो तो क्या होती है? क्लोज। और ओपन प्रकार का रक्त परिसंचरण क्या होता है कि ब्लड की जो सर्कुलेशन होता है वो खांचों के रूप में होती है, उनके अंदर क्या होता है? ब्लड का सर्कुलेशन होता है। और बंद के अंदर क्या होता है कि इनमें वाहिनियां एंड वाहिकाएं क्या होती है? प्रेजेंट होती है, उनके अंदर ब्लड सर्कुलेशन होता है, यानी पूर्ण विकसित होता है। परिसंचरण तंत्र क्या होता है इनमें? बंद प्रकार का होता है। परिसंचरण तंत्र क्या होगा इनके अंदर? बंद प्रकार का होगा और पूरा क्या होगा? विकसित होगा, विकसित होता है। और इनके अंदर जो हृदय होता है, हृदय और जो श्वसन वर्णक जो अपन ने देखा था रेस्पिरेटरी पिगमेंट, ये दोनों के दोनों क्या होते हैं? अब्सेंट होते हैं। यानी हार्ट, इनके अंदर हार्ट भी एब्सेंट होता है और जो श्वसन वर्णक होता है वो भी क्या होता है? अब्सेंट होता है। और ब्लड कैसा होता है? इनका ब्लड होता है रंगहीन, ब्लड कैसा होता है? रंगीन होता है। तो मैं इन सबके ये जो क्लासिफिकेशन ऑफ कॉर्डेट है इसके नोट्स में आपको प्रोवाइड कराऊंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही ये सीरीज अपनी क्लासिफिकेशन ऑफ chordates पूरी हो जाती है उसके बाद आपको लिंक दे दी जाएगी, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो सिलेबस। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इनका जो आहार नाल होता है, एलिमेंट्री कैनाल होते हैं इन एनिमल्स की, है ना, सिफेलोकॉर्डेट्स के अंदर जो subphylum है इनके अंदर जो आहार नाल होती है वो क्या होती है? एलिमेंट्री कैनाल पूर्ण विकसित होती है ना, पूर्ण आहार नाल होती है। और इनका जो उत्सर्जन होता है, उत्सर्जन इनमें किसके द्वारा होता है? प्रोटोनेफ्रिडिया के द्वारा। इंपॉर्टेंट चीज है ये कि इनके अंदर उत्सर्जन किसके द्वारा होता है, तो उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? आदि वर्ग के द्वारा, है ना, प्रोटोनेफ्रिडिया। किसके द्वारा होता है? आदि वर्ग, प्रोटोनेफ्रिडिया के द्वारा इसमें क्या होता है? उत्सर्जन होता है। और ये सबके सब क्या होते हैं? ये सबके सब एक लिंगी होते हैं। क्या होते हैं? एक लिंगी एनिमल्स हैं, है ना, नर एवं मादा अलग अलग होती है। और इनमें जो निषेचन होता है, इनके अंदर जो फर्टिलाइजेशन होता है वो कैसा होता है? बाह्य, है ना, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। निषेचन कैसा होता है? बाह्य, बाह्य निषेचन होता है ना, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन इनमें पाया जाता है। अब आपको एक इंपॉर्टेंट चीज मैं ये बता देता हूं कि जो ये जो cephalochordata है, इन cephalochordata को फर्स्ट कंप्लीट chordates एनिमल भी बोला जाता है। इंपॉर्टेंट चीज है कि सेफेलोकॉर्डेट्स को क्या बोला जाता है? First, first complete, first complete chordate animals. क्या बोला जाता है? फर्स्ट कंप्लीट कॉर्डेट एनिमल भी बोला जाता है। फर्स्ट कंप्लीट कॉर्डेट एनिमल भी बोला जाता है किसको? cephalochordata को। क्यों बोला जाता है? क्योंकि इनमें जो लार्वा अवस्था होती है और जो वयस्क अवस्था होती है दोनों में ही कॉर्डेट के समान करेक्टर्स पाए जाते हैं। कॉर्डेट्स के क्या करेक्टर्स होते हैं उसकी भी वीडियो मैंने बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, देख लीजिएगा। तो इनको भी क्या बोलते हैं? फर्स्ट कंप्लीट कॉर्डेट बोला जाता है। सिर्फ किसको बोला जाता है? सेफेलोकॉर्डेट को प्रथम कंप्लीट पूर्ण कॉर्डेट कशेरुकी एनिमल बोला जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके जो क्लास है ना, जो सेफेलोकॉर्डेट है, कौन? सेफेलोकॉर्डेट, cephalochordata. जो cephalochordata है इसकी एक क्लास है। सेफेलोकॉर्डेट को एक क्लास के अंदर, एक वर्ग के अंदर बांटा गया है, उस वर्ग का नाम है Leptocardi. Leptocardi. तो इंपॉर्टेंट चीज भी है Leptocardi कि सेफेलोकॉर्डेट को कितने वर्ग में डिवाइड किया गया है? एक वर्ग है सेफेलोकॉर्डेट का, कौन सा? Leptocardi. Leptocardi है, इनको अपन लेंसेंट भी बोलते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है कि लेंसेट और किसको बोला जाता है, तो लेंसेंट किसको बोला जाता है? Leptocardi को।
लेंसलेट। लेंसलेट किसको बोला जाता है? सिफिलोकॉर्डेट्स क्लास का जो Leptocardi होते हैं उनको क्या बोला जाता है? लेंसलेट भी बोला जाता है। और ये क्या होते हैं? स्वतंत्र जीवी होते हैं। जो Leptocardi होते हैं ये क्या है? स्वतंत्र जीवी हैं। और कहाँ रहते हैं? बिल बनाकर रहते हैं, यानी बिलकारी होते हैं, बिल बनाकर बिल के अंदर रहते हैं। और इनका जो शरीर होता है, इनका भी शरीर किसके समान होता है? मछली के समान होता है। तो इनके भी बॉडी शरीर किसके समान होता है? मछली समान होता है। इनका शरीर भी मछली के जैसा ही होता है। और इनकी जो ग्रसनी होती है, यानी इनकी जो इसोफेगस है, एसोफेगस है, उसके अंदर क्या होती है? अनेक बहुत सारी क्लोम दरारें उपस्थित होती है। क्लोम दरारें, गिल स्लिट्स कहाँ प्रेजेंट होती है इनके अंदर? बहुत सारी ग्रसनी के अंदर, यानी इसोफेगस के अंदर क्या प्रेजेंट होती है? क्लोम दरारें प्रेजेंट होती है। Leptocardi एनिमल्स का जो एग्जाम्पल हो जाता है वो होता है एम्फिऑक्सस। एम्फिऑक्सस। ये एक छोटी सी वीडियो थी सेफेलोकॉर्डेट क्या होता है उसके बारे में। और अब आने वाली वीडियो के अंदर ये तो अपन ने सबके सब किसके बारे में देख लिया, क्रेनिएटा ग्रुप अपना क्लियर खत्म हो चुका है। अब कॉर्डेट के अंदर जो सेकंड ग्रुप आता है क्रेनिएटा, अब अपन उसकी वीडियो देखेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you friends.